Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं जिसका आपको काफी टाइम से इंतजार था। तो मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं mns bsc nursing 2023 के ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में। तो आज 3 जून 2023 को जो है न्यूज़पेपर में आर्टिकल आ चुका है mns bsc nursing के एप्लीकेशन फॉर्म से रिलेटेड। तो इंडियन आर्मी ने ऑफिशियली जो है ये नोटिस रिलीज करा है इन डिफरेंट न्यूज़पेपर्स, ठीक है। तो आपके यहाँ जो भी न्यूज़पेपर वगैरह है आप उसमें भी उसको ढूंढ सकते हो। एंड मैंने भी जो है ये न्यूज़पेपर की पीडीएफ से इसको डाउनलोड करा है एंड मेरे पास इसकी कटिंग भी है, एक कैंडिडेट ने जो है मुझे ग्रुप में सेंड की थी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है mns bsc nursing क्या होता है, क्या इसके अंदर आपको मिलेगा, ठीक है, ये सब चीजें मैं, मैं थोड़ा ब्रीफ में आपको लास्ट में डिस्कस कर दूंगा। पहले नोटिफिकेशन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, सो that कि आपको फ्यूचर में इससे रिलेटेड जब भी एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह स्टार्ट होंगे उसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको इस चैनल पर मिलते रहें, ठीक है। तो आप चैनल को जो है जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो यहाँ पर देखो military nursing services यानी कि mns bsc nursing course 2023। मैं आपको ये कटिंग जो इससे एक्सप्लेन कर देता हूँ क्योंकि उसमें थोड़ा सा आ, जो है क्या बोलते हैं आ, थोड़ा सा ब्लर है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो join military nursing services BSc nursing course 2023, ठीक है। तो इसमें लिखा है, आ, ये इंग्लिश वाले से मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो applications are invited from female candidate for 4 years BSc nursing course 2023। Candidates have to mandatory qualify NEET UG 2023, ठीक है। तो देखो अगर आपको mns bsc nursing 2023 के लिए अप्लाई करना है तो इसके लिए सबसे पहली चीज तो यह है कि आपने नीट का एग्जाम दिया होना चाहिए। अब नीट में कितना स्कोर होता है कि आप शॉर्टलिस्ट हो जाओ इसके लिए, उसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो में बात करूंगा, अभी उसके बारे में बात नहीं करूंगा, ठीक है। एंड नीट का स्कोर क्यों चाहिए, उसके आगे का क्या प्रोसेस होगा उसको मैं ब्रीफ कर दूंगा अभी लास्ट में, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अनमैरिड फीमेल कैंडिडेट्स जो होते हैं वो यहाँ पर जो है 4 इयर्स के बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड आपकी सारी पढ़ाई वगैरह का, ट्रेनिंग का खर्चा जो है वो इंडियन आर्मी की तरफ से उठाया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर लिखा है the eligibility terms and conditions will be published in employment news और Rozgar Samachar of tenth June 2023। The same will be available on join Indian army dot N I C dot in, ठीक है। And registration for online application will open after the declaration of NEET UG 2023 result, ठीक है। तो यहाँ पर 10 जून 2023 को जो है इनकी तरफ से ऑफिशियल जो इंफॉर्मेशन ब्रोशर है या जो प्रोस्पेक्टस आप बोलते हो वो रिलीज कर दिया जाएगा, जिसमें आपकी सभी चीजें, एलिजिबिलिटी क्या क्या है और कब से आपका एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह स्टार्ट हो गए, सब चीजें उसमें दी होंगी, ठीक है। तो वो आपका टेंथ जून को रिलीज किया जाएगा इंडियन आर्मी की तरफ से इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी। साथ ही साथ जो आपका एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर होता है उसमें भी पूरा जो प्रोस्पेक्टस है उसके बारे में इंफॉर्मेशन आ जाएगी, ठीक है। और इसके जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है आपके नीट यूजी 2023 के रिजल्ट के बाद स्टार्ट होंगे। एंड अगर आपने मेरी प्रीवियस इसके ऊपर वीडियो देखी हो mns bsc nursing के ऊपर, तो मैंने उस वीडियो में आपको साफ साफ बोला था कि इस अभी जो है नीट के जब रिजल्ट ओवर हो जाएगा, जब नीट का रिजल्ट आ जाएगा तो उसके बाद ही यहाँ पर आपके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे, क्योंकि आपको अपने फॉर्म में नीट का स्कोर भी ऐड करना होगा सो that कि वो लोग आपके लिए मेरिट लिस्ट प्रिपेयर कर पाए, ठीक है। एंड फाइनली आज नोटिफिकेशन में वही चीज पब्लिश कर दी गई है कि रजिस्ट्रेशन जो है इसके वो आपके नीट के रिजल्ट के बाद स्टार्ट होंगे, ठीक है। एंड नीट का रिजल्ट आप मानकर चलो आ, मतलब क्या बोलते हैं कि जून एंड से पहले पहले कहीं ना कहीं आ जाएगा, तो हम ये मान सकते हैं कि जून एंड के टाइम पे कहीं ना कहीं इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो सकते हैं या फिर जुलाई फर्स्ट वीक में, ठीक है। तो ऐसा एक्सपेक्टेशन हम लगा सकते हैं नीट के रिजल्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि मणिपुर में भी जो है अभी थ्री से फाइव जून के बीच में एग्जाम होना है, तो वो अभी I don't know कि उसकी फाइनल डेट क्या हुई है, ठीक है, लेकिन पांच जून तक जो उसका एग्जाम कंडक्ट हो जाना था, तो आप मान के चल सकते हो कि फिफ्टीन या ट्वेंटी जून के आसपास तक <clears throat> रिजल्ट डिक्लेयर होने की पूरी उम्मीद है। तो जून के या तो एंड में या फिर जुलाई के फर्स्ट वीक में आपका जो है यहाँ पर एमएनएस के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो सकता है, ठीक है। तो जैसे ही ऑफिशियल लिंक इसका एक्टिव होगा रजिस्ट्रेशन के लिए, आपको इस चैनल पर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो इससे अच्छा है कि आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। अब मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ में बता देता हूं कि MNS BSc nursing है क्या, कौन इसके लिए एलिजिबल है। तो मैं जितनी चीजें बता रहा हूं वो तो ठीक है, लेकिन उसके बाद भी बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो आपको डिटेल में इसके बारे में समझनी चाहिए। तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, जो कि कंप्लीट एमएनएस के ऊपर मैंने बनाई हुई है, ठीक है। तो वो वीडियो को आप जरूर इस वीडियो को देखने के बाद रेफर कर लेना, सो that कि आपको उसके बारे में कंप्लीट आइडिया मिल, मिल पाए कि क्या सीट्स रहती हैं, कितनी टोटल सीट्स हैं, क्या क्या चीजें यहाँ पर होंगी, तो वो सब चीजों की इन्फॉर्मेशन आपको उस वीडियो में मिल जाएगी, ठीक है। तो एमएनएस का फुल फॉर्म होता है military nursing services. तो military nursing services में क्या होता है, सिर्फ अनमैरिड फीमेल कैंडिडेट्स यहाँ पर एलिजिबल होती हैं, ठीक है। पहली चीज तो ये रहा। दूसरा ये कि आपने जो है नीट का एग्जाम दिया हो, एंड नीट में मिनिमम कितना स्कोर चाहिए होता है, इस पर मैं अलग से डिस्कशन करूंगा, ठीक है। तो नीट में आपने नीट का आपने एग्जाम दिया तो आप यहाँ पर एलिजिबल होगे, एंड यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं रहता कि मिनिमम नीट का इतना स्कोर होना चाहिए, कोई भी अप्लाई कर सकता है। अभी तक ऐसी कोई भी कंडीशन नहीं आई है, ठीक है। फ्यूचर में आती है तो अलग बात है, लेकिन अभी तक ऐसी कोई कंडीशन नहीं है। तो जितने लोग यहाँ पर अप्लाई करेंगे उनकी एक मेरिट लिस्ट प्रिपेयर की जाएगी और उस मेरिट लिस्ट के अकॉर्डिंग आपको इंटरव्यू प्रोसेस के लिए बुलाया जाता है, ठीक है। तो आपका मेडिकल होगा, फिर इंटरव्यू होगा, और अगर वो आप क्लियर कर लेते हो फिर एक फाइनल मेरिट लिस्ट आती है आपके इंटरव्यू के मार्क्स के बेसिस पर, और वहां पर आपसे एक टेस्ट भी लिया जाता है, ठीक है, जिसमें आपकी reasoning, general aptitude, general awareness, ये सब आपसे पूछा जाता है। एंड मैं इस पर भी वीडियो बनाऊंगा कि अभी से आपको प्रिपरेशन कैसे स्टार्ट करनी चाहिए, क्या क्या आपको पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज हो गई। तो उस जब आपका टेस्ट वगैरह क्लियर हो जाएगा, फाइनल मेरिट में अगर आपका नाम आ जाता है, आप अकेडमी ज्वाइन करने जाओगे। एंड जब आपको अकेडमी कोई भी मिलेगी, I think four या फाइव अकेडमीज है अलग अलग जगह पे, जैसे मुंबई में है, ठीक है, और भी मतलब तीन चार जगह पे है, अभी मुझे अभी याद नहीं है कि कहाँ कहाँ पर है, ठीक है। तो जो भी आपकी डिफरेंट अकेडमीज हैं वहां से जाके आप बीएससी नर्सिंग का कोर्स परस्यू करोगे चार साल का, एंड साथ में आपकी आर्मी की ट्रेनिंग होती है यहाँ पर, ठीक है। तो साथ में आपको ऑफिसर की ट्रेनिंग भी दी जाती है, साथ में आपको बीएससी नर्सिंग का चार साल का कोर्स भी कराया जाता है, एंड ये दोनों चीजें पैरेलली चलती हैं, ठीक है। तो साइड बाय साइड चलती हैं, और उसके बाद चार साल के बाद जब आपका कोर्स यहाँ पर खत्म हो जाता है, तो कोर्स खत्म करने के बाद जो है आप अकेडमी से आपकी पासिंग आउट परेड होती है, एंड फिर आपको जो है ऑफिसर बना दिया जाता है, और ऑफिसर बनने के बाद आप इंडियन आर्मी में जो है क्या बन जाओगे, लेफ्टिनेंट बन जाओगे, ठीक है। तो इंडियन आर्मी में आपको फिर ऑफिसर बना दिया जाएगा चार साल का कोर्स कंप्लीट होने के बाद। क्लियर है? तो ये जो है कंप्लीट प्रोसेस रहता है। एंड एक बार आप अकेडमी के अंदर चले जाते हो उसके बाद आपसे एक रुपया भी यहाँ पर नहीं लिया जाता, कोई भी फीस वगैरह नहीं ली जाती, सब कुछ जो है सारा खर्चा इंडियन आर्मी की तरफ से उठाया जाता है आपको ऑफिसर बनाने के लिए। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन कैंडिडेट्स के लिए जिनको लाइफ में कुछ अच्छा करना है, एंड uh, uh, मतलब वो जो है कुछ ज़्यादा uh, मतलब फाइनेंशियली भी इन्वेस्ट नहीं करना चाहते या नहीं कर सकते, तो उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। तो इसका कंप्लीट डिटेल जो है वो आपको उस वीडियो में मिल जाएगा, देख लेना कि हाइट वगैरह कितनी चाहिए होती है एंड मेडिकल स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं, ठीक है, सारी चीज़ें मैंने उसमें बताई हैं। टोटल सीट्स वगैरह कितनी है, क्या आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए इसके लिए, सारी चीज़ें मैंने उसमें डिटेल में बताई है। तो उस वीडियो को एक बार जरूर रेफर कर लेना, जिसका लिंक मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी इसके रिगार्डिंग फर्दर अपडेट्स आपको फ्यूचर में मैं देता रहूंगा, जो भी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आती रहेगी। लास्ट ईयर भी सभी कैंडिडेट्स को मैंने गाइड करा था इसके लिए, एंड कुछ कैंडिडेट्स मेरे जानने वाले भी हैं जिनका सिलेक्शन हुआ है and they are already in the academy, ठीक है। तो I hope कि आप में से भी काफ़ी सारे कैंडिडेट्स इस अकेडमी को ज्वाइन करें एंड अपना करियर जो है वो ब्राइट करें, ठीक है। तो अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, इतनी ही इन्फॉर्मेशन थी अभी। तो टेंथ जून को जो है यहाँ पर इन्फॉर्मेशन ब्रोशर इसका आएगा, उसमें आपकी कंप्लीट जो है डिटेल्स होंगी जो कि इस साल के लिए होंगी, मतलब कि इस साल आपकी एज कितनी रहनी चाहिए, इस साल आपका वेट कितना रहना चाहिए, इस साल टोटल सीट्स कितनी है, ये सारी चीजें उसमें दी गई होंगी, ठीक है। लेकिन जो मैंने वीडियो बनाई है उसमें मैंने प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग बताई है, लेकिन वही चीजें दोबारा से रिपीट होंगी, बस डेट ऑफ बर्थ का यहाँ पर चेंज रहता है क्योंकि वो हर साल जो चेंज होती है, ठीक है। क्योंकि हर साल क्या हम लोग एक साल आगे बढ़ रहे हैं तो हर साल डेट ऑफ बर्थ में भी एक साल ऐड हो जाता है, ठीक है। तो ये कंप्लीट प्रोसेस रहेगा इसमें। बाकी बस अभी इतना ही इन्फॉर्मेशन है। तो फाइनली आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि अब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है जिसका आपको काफी टाइम से इंतजार था। ओके, तो अब इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। बाकी अगर कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम का लिंक आपको मेरी किसी भी वीडियो के नीचे मिल जाएगा कमेंट सेक्शन में। तो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं, और अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो आपको फ्यूचर में सभी अपडेट्स मिलते रहेंगे। बाकी अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको यूजफुल लगे तो प्लीज़ को जरूर सब्सक्राइब, प्लीज़ को जरूर लाइक कर देना एंड अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर कर सकते हो। Okay, so thank you and have a nice day.